मुद्रा की थोड़ी सी जानकारी हम प्राप्त कर लें, हमारे ग्रंथों में क्या वर्णित किया गया है। मुद्रा मुद्र धातु से बनी होती है, जिसका अर्थ होता है प्रसन्नता। आत्मशक्ति के अभिव्यक्ति का साधन है मुद्रा। हम ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं या हमें कोई मिले तो हम सर्वप्रथम उसे प्रणाम करते हैं, अर्थात अपनी आंतरिक प्रसन्नता को अभिव्यक्त करते हैं। कहा गया है, नास्ति मुद्रासमं किंचित् सिद्धि सिद्धिदं क्षितिमंडले, अर्थात मुद्रा के समान सिद्धि प्रदान करने वाला इस धरती पर और कोई नहीं है। सामान्य रूप से मुद्रा के दो अर्थ बतलाए गए हैं। प्रथम है मुद्रा अर्थात रुपया, पैसा। दूसरा अर्थ होता है शरीर की शारीरिक स्थिति। रुपया विनिमय का साधन है, रुपए से आदान प्रदान होता है। ठीक उसी प्रकार संपूर्ण ब्रह्मांड में सूक्ष्म ऊर्जा विद्यमान होती है। सूक्ष्म ऊर्जा का आदान प्रदान यौगिक मुद्राओं के द्वारा संपन्न होता है। तो आइए आध्यात्मिक अर्थों में जब हम कथक कुचिपुड़ी नृत्य भी देखते हैं तो मुखमंडल की विशेष भावभंगिमा जब नृत्यांगना लगाती है तब वह अपनी मुद्रा ईश्वर के प्रति समर्पित करती है, अपने आंतरिक भावों को, विभिन्न तरह के भावों को ईश्वर के सम्मुख प्रस्तुत करती है। यह भी एक मुद्रा का भाग है। मुद्रा अगर हम समझें तो मुद्रा एक स्विच बोर्ड की तरह है। जैसे हमें पंखा चलाना है तो हम पंखे का ही स्विच ऑन करेंगे, यदि हमें ट्यूबलाइट जलाना है तो हम ट्यूबलाइट का ही स्विच ऑन करेंगे। अर्थात जिस उद्देश्य की पूर्ति के लिए हमें जो कार्य करना है, जिस मुद्रा को हम लगाएंगे वह उसी उद्देश्य की पूर्ति हमारे समक्ष करेगी, जिससे हमारा शारीरिक मानसिक विकास होता है और आध्यात्मिक उन्नति होती है। हठ योगिक ग्रंथों में मुद्रा के दो प्रकार बताए गए हैं। पहला प्राणायामिक मुद्रा, जिसे यौगिक मुद्रा भी कहते हैं। दूसरा है अप्राणायामिक मुद्रा, जिसे हस्त मुद्राएं कहते हैं। आइए हम प्राणायामिक मुद्रा के बारे में समझें। गुरु गोरखनाथ जी गोरख संहिता में लिखते हैं कि ये जो प्राणायामिक मुद्राएं हैं ये उच्च स्तरीय योग साधकों के लिए बताई गई है। इनमें तीन चीज़ों का अवलंबन लेता है। प्रथम आसन, द्वितीय प्राणायाम और तृतीय बंध। जब हम इन तीनों को एक साथ लगाते हैं तो वह यौगिक मुद्रा कहलाती है, जिनका मूल उद्देश्य कुंडलिनी शक्ति को जगाने में सहायता प्रदान करता है। कहा गया है कि यह किसी गुरु के संरक्षण में ही करना चाहिए या अपनी पात्रता के अनुसार ही करें इसे। इस मुद्रा के विभिन्न प्रकार हैं जिनका हठ प्रदीपिका में वर्णन कहा गया है। कहा गया है महामुद्रा महाबंध महाबंधश्च खेचरी।
तो नासिकाग्र मुद्रा, शक्ति शक्तिचालिनी मुद्रा। आइए हम यौगिक मुद्रा का एक अभ्यास हम कर चुके हैं अश्विनी मुद्रा के माध्यम से। दूसरा अभ्यास है खेचरी मुद्रा। खेचरी मुद्रा के लिए सहज स्थिति में बैठ जाएं, मेरुदंड सीधा रखें, दोनों हाथों को ब्रह्मांजलि मुद्रा में लगा लें इस तरह से। अब जीभ की उल्टा कर अपने तालु से स्पर्श करें, धीरे धीरे उसको सहलाएं। जब हम यह प्रक्रिया अपनाते हैं तो हमारे ग्रंथों में उल्लेखित है कि जो दिव्य अमृत रस टपकता है उसका हम रसास्वादन करते हैं, जिससे हमारे शरीर में जीवनी शक्ति का विकास होता है। बच्चों के लिए खेचरी मुद्रा बहुत ही अधिक लाभकारी है, जिनमें एकाग्रता की कमी है, जिन्हें पढ़ाई में मन नहीं लगता है या जल्दी थक जाते हैं, वह खेचरी मुद्रा लगाकर यदि अध्ययन अध्यापन करें तो उन्हें बहुत अधिक लाभ होता है, कार्यकुशलता बढ़ती है। आइए हम अगला आगे के क्रम में चलते हैं। अप्राणायाम मुद्रा, हस्त मुद्रा। हस्त मुद्राएं बहुत ही सहज, सरल, सुलभ और जन साधारण के लिए बहुत ही अच्छी बतलाई गई है। इसे हर व्यक्ति आसानी से कर सकता है। यह सभी के लिए सहज और सरल है। आसन की सहज अवस्था में, जिसमें प्राणायाम के बिना दृष्टि को एक स्थान पर स्थिर रख कुंडलिनी की प्रचंड शक्ति को जागृत किया जा सके, वह हस्त मुद्रा कहलाती है। इसके अंतर्गत विभिन्न तरह की हस्त मुद्राएं आती हैं, जिनका वर्णन हम अभी करेंगे। समझ लें कितने समय करना है, कब करना है, कैसे करना है। ग्रंथों में हस्त मुद्राओं का समय 45 मिनट, 45 मिनट्स दिया गया है। साथ ही कहा गया है दो प्रहर, प्रातः एवं साय। खाली पेट इसे करें तो सर्वोत्तम लाभ होता है। यदि कोई रोग है या किसी कारणवश यदि आपको आवश्यकता है तो आप इसे तीन समय भी कर सकते हैं। ये ध्यान रखिए कि आपको 10 मिनट करके छोड़ नहीं देना है, कम से कम 45 मिनट या फिर 25 से 30 मिनट इनका उल्लेख किया गया है कि लंबे समय तक जब आप मुद्रा का अभ्यास करते हैं, वह भी श्वास प्रश्वास के साथ, आप श्वास ले रहे हैं, श्वास छोड़ रहे हैं, उसके प्रति सजगता अपनाते हैं तो बहुत अधिक लाभकारी होती है। तो आइए हम सर्वप्रथम सबसे सरल मुद्राओं के बारे में समझेंगे। इन मुद्राओं के अंतर्गत हम पंच तत्व और पंच प्राण के बारे में हम समझेंगे। इन मुद्राओं के अंतर्गत हम पंच तत्व और पंच प्राण के बारे में हम समझेंगे। कहा गया है, हम सभी को विदित है, यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे। जैसा ब्रह्मांड में पंच तत्व विद्यमान है, ठीक उसी प्रकार हमारे शरीर में भी पंच तत्व विद्यमान है। कहा गया है कि जब ये पंच तत्व साम्य अवस्था में होते हैं तभी हम स्वस्थ होते हैं।
ये पंच प्राण यदि सामा, सामान्य अवस्था में होते हैं तो हम स्वस्थ होते हैं, लेकिन जब पंच तत्व घट या बढ़ जाए तब हमारे भीतर विकार उत्पन्न होने लगते हैं, हमारा शरीर अस्वस्थ होने लगता है। जैसे आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, ये पांचों तत्व यदि असंतुलित हो जाएं तो रोग का कारण करते हैं। लेकिन हमारे प्राचीन ग्रंथों में ऐसा मुद्राओं के बारे में उल्लेख किया गया है कि आप मुद्राओं का अभ्यास से इन पांचों तत्वों को, इन पांचों प्राणों को संतुलित कर अपने स्वास्थ्य को बनाए रखते हैं और दीर्घायु जीवन जी सकते हैं। तो आइए सर्वप्रथम हम सबसे सरल पंच प्राण मुद्रा कहा गया है यौगिक ग्रंथों में, हृदय प्राण, हृदय प्राण गुदा अपान समानो नाभ मंडले उदान कंठ देशस्य व्यान सर्व शरीर। सर्वप्रथम हम प्राण मुद्रा के बारे में समझे। प्राण का स्थान होता है हृदय। कंठ से हृदय का जो स्थान है उससे संबंधित जितने भी विकार हैं इससे प्राण मुद्रा से दूर होते हैं। किस तरह से लगाएं हम, इसकी विधि, जो स्मॉल फिंगर है और रिंग फिंगर है उन दोनों को मिला लें और उन दोनों को आपको अंगूठे के जो मूल है, अंगूठे का जो ऊपरी भाग है, ऊपरी छोर से आपको केवल स्पर्श कराना है दोनों हाथों से। शेष दोनों उंगलियां सहज स्थिति में रखें, खिंचाव न दें, केवल आपको स्पर्श कराना है। जैसे ही आप स्पर्श कराते हैं सहज स्थिति में, एक प्रयोग हम करते हैं, सहज स्थिति में मेरुदंड सीधा कर कर बैठें, दोनों मुद्राओं को लगाकर अपने घुटनों पर रख लें, नेत्र सहजता से बंद करें, लंबी गहरी श्वास लें, श्वास छोड़ें, सजगता केवल अपने श्वासों पर। आप देखें, आप श्वास ले रहे हैं, श्वास छोड़ रहे हैं, आप श्वास ले रहे हैं, श्वास छोड़ रहे हैं। धीरे धीरे आप महसूस करेंगे कि आपके भीतर कंपन हो रहा है, आपके भीतर झंझनाहट हो रही है, आपके भीतर ऐसा लग रहा है कि कुछ बह रहा है। आप इसे महसूस करने का प्रयास करें। जब आप मुद्रा लगाकर इसे महसूस करते हैं, नाम ही है प्राण मुद्रा। प्राण का प्रवाह हमारे भीतर तुरंत होता है। कुछ कुछ मुद्राएं ऐसी जैसे प्राण मुद्रा तुरंत प्रभाव डालती है, आपको इसका प्रभाव तुरंत दिखने लगता है। यह कोविड नाइन्टीन के दौर में बहुत अधिक लाभदायक है क्योंकि यह रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास करती है, शरीर में स्फूर्ति लाती है, ऊर्जा का हमारे भीतर विकास होता है, नेत्र ज्योति बढ़ती है, विटामिन की पूर्ति भी होती है, हृदय संबंधित सभी विकार दूर होते हैं। जो अनिद्रा के रोगी हैं वह भी इसे करें तो उनके भीतर प्राण का विकास होता है।
आइए अगला क्रम आते हैं अपान मुद्रा। इसके लिए याद रखने का तरीका है, जैसे आपने प्राण मुद्रा लगाई, अब आप स्मॉल फिंगर को छोड़ दीजिए और ये जो मिडिल फिंगर है उसको ले लीजिए, बीच की दो उंगलियां। याद रखने का तरीका है, बीच की दो उंगलियों को के ऊपरी पोर को आपके अंगूठे के ऊपरी पोर से आपको स्पर्श कराना है। यह अपान मुद्रा कहलाती है। अपान का जो स्थान होता है वह गुदा मूल होता है, तो उससे संबंधित जैसे कब्ज़ है, जिनको कब्ज़ की शिकायत है, बवासीर है जिन्हें, गुर्दे के रोग हैं, मधुमेह है, यूरिनरी प्रॉब्लम्स हैं जिन्हें, पसीने का नियंत्रण इससे हो जाता है, जिन्हें पसीना अधिक आता है, यदि वह अभी गर्मी का मौसम है, जिन्हें पसीना अधिक आता है वह अपान मुद्रा इसे लगा कर रखें। निम्न रक्तचाप जिन्हें है वह भी अपान मुद्रा लगाएंगे तो उन्हें लाभ होगा। जिनकी नाभि हट गई है या फिर यूट्रस संबंधी दोष होते हैं, उसमें भी जब हम अपान मुद्रा लगाते हैं तो बहुत अधिक लाभकारी सिद्ध होती है। आइए हम अगले क्रम में चलें। उदान मुद्रा। उदान का स्थान होता है उदान कंठ देशस्य, कंठ में इसका स्थान होता है। इसके लिए हम क्या करें, पुनः एक उंगली को आप छोड़ दीजिए और इंडेक्स फिंगर को आप स्पर्श कराइए अंगूठे से, शेष दोनों उंगलियां सहज स्थिति में रहेगी। इस तरह से उदान का स्थान चूंकि कंठ में होता है तो गले संबंधित जितने भी विकार हैं, जैसे थायराइड है, बहुत अधिक समस्याएं आज के युग में देखी जा रही है, पैराथायराइड है, ये सभी अगर आप 25 से 30 मिनट तक लंबे समय तक इसको लगा कर रखें और श्वास के प्रति सजगता बना के रखें, प्रातः एवं सायं खाली पेट आप इसको करें तो आपको बहुत अधिक लाभ मिलता है। आप उदान मुद्रा एक हाथ से लगाते हुए दूसरे हाथ से माला जप भी कर सकते हैं या ध्यान भी कर सकते हैं, दोनों हाथों से लगाकर। घेघा रोग भी इससे दूर होता है। अगली मुद्रा आती है व्यान। व्यान के लिए आप जो आपकी रिंग फिंगर है उनको भी आप वापस से मिला लीजिए, अर्थात इंडेक्स फिंगर, मिडिल फिंगर तथा रिंग फिंगर, इन तो तीनों के जो ऊपरी छोर हैं उनको आपको अंगूठे से मिला लेना है। तो यह मुद्रा व्यान मुद्रा कहलाती है। व्यान संपूर्ण शरीर में व्याप्त होती है, अतः इसका प्रभाव संपूर्ण शरीर पर पड़ता है। इससे रक्त परिसंचरण तंत्र मजबूत होता है। त्वचा संबंधित जितने भी रोग हैं, त्वचा में खुजली होना, जलन होना, दर्द होना, इचिंग होना, यदि आप व्यान मुद्रा लगाते हैं तो समस्त शरीर से जो त्वचा संबंधित रोग हैं सभी दूर होते हैं। आप जब इसका प्रयोग बड़ी ही आस्था और श्रद्धा के साथ करते हैं तो इसके परिणाम बहुत अधिक अच्छे मिलते हैं।
अगला है समान मुद्रा। अब आपको क्या करना है, चारों उंगलियों के ऊपरी पोर को अंगूठे के ऊपरी पोर से आपको मिला देना है, जैसा पीपीटी में भी दिखलाया गया है। समान का स्थान होता है नाभि। इससे जिसकी नाभि असंतुलित हो गई है, बच्चों में अक्सर ये होता है, अधिक नाभि असंतुलित हो जाती है, तो आप उन्हें समान मुद्रा लगाने को कहें। लंबे समय तक आप यदि बच्चा लेटा हुआ भी है तो लेटे लेटे भी आप उसे समान मुद्रा लगवा सकते हैं। इससे नाभि संतुलित हो जाती है। समय इसका ध्यान रखिए, 25 से 30 मिनट लंबे समय तक इसे लगाना है। संतुलित जिनको खाना नहीं पचता है, पाचन की क्रिया में गड़बड़ी होती है, उनके लिए भी यह बहुत अच्छा है। उदर संबंधित जितने भी विकार हैं, समान मुद्रा लगाने से धीरे-धीरे सभी दूर होते चले जाते हैं। इस तरह से हमने पंच प्राण मुद्रा के बारे में जाना। जिनको अपनी प्रकृति के अनुसार जैसी सुविधा हो वह उसी अनुसार मुद्रा का चयन कर अपनी मुद्रा लगा सकते हैं। अन्य विभिन्न मुद्राओं के बारे में भी है जो बहुत बहुत अधिक लाभकारी, जिनमें से है एक अपान वायु मुद्रा, बहुत ही तुरंत प्रभाव डालती है। इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए आप सर्वप्रथम अपने इंडेक्स फिंगर की जो उंगली है उसको आप अंगूठे के मूल में लगाएंगे तथा मध्यमा और रिंग फिंगर उसको आप अंगूठे के ऊपरी भाग से लगाएंगे। ये होती है अपान वायु मुद्रा, अर्थात वायु और अपान दोनों का इसमें संयोग है। प्रातः जब आप उषा पान करते हैं, गुनगुना 1 से 2 ग्लास जब पानी पीते हैं, जिन्हें कब्ज़ की शिकायत रहती है, पेट ठीक से साफ नहीं होता है, आप उषा पान करके तुरंत अपान वायु मुद्रा लगा लीजिए। थोड़ी देर टहलिए। जब आप टहलने भी जाते हैं तो टहलते समय आप दोनों हाथों से अपान वायु मुद्रा लगाएं, आपको कब्ज़ की शिकायत नहीं रहेगी। आपको इवन 2 दिन में आपको पता चलने लग जाएगा कि यह कितनी प्रभावकारी है। आपका पेट बहुत अच्छे से साफ होगा, जो बड़ी आंत में मल का अवरोध हो जाता है वह भी दूर हो जाता है। सबसे प्रभावकारी है, जो सर्वसुलभ है, इसे कोई भी कर सकता है प्रातः और साय के समय। अगला आता है, जैसे दूसरे चित्र में भी अपान वायु मुद्रा दिखाई गई है, शंख मुद्रा। शंख मुद्रा के लिए आप अपने लेफ्ट हैंड, बाएं हाथ को सीधा रखें। अब अपने दाहिने हाथ की चारों उंगलियों को अंगूठे के बीच में रख लें, पूरी तरह से अंगूठे को लॉक कर लें।
अब अपने दाहिने हाथ के अंगूठे को मिडिल फिंगर के स्पर्श करा लें और इसे अपने हृदय स्थान पर रखें। जब आप शंख मुद्रा का अभ्यास करते हैं तो आपके जो कंठ है, कंठ में सुरीलापन आता है, आपकी जो वाणी है उसमें मधुरता आती है, आपके हृदय शक्ति का विकास होता है। अगला है ब्रह्मांजलि मुद्रा। ब्रह्मांजलि मुद्रा बहुत ही लाभदायक है, ध्यान के चरण में इसे करते हैं। तो आइए अभी हम सभी मात्र एक मिनट का ध्यान करें ब्रह्मांजलि मुद्रा के माध्यम से। इसके लिए सर्वप्रथम सहज स्थिति में मेरुदंड सीधा कर कर बैठें, बाएं हाथ को नीचे तथा दाहिना हाथ ऊपर, सहजता से नेत्र बंद करें। धीरे से अपनी आंखें धीरे से सहजता से बंद कर दें। Please sit erect, both hand on your lap. Deep breathing, inhale slowly and exhale slowly. जैसे ही आप मुद्रा लगाते हैं, आप देखेंगे कि हमारे भीतर ऊर्जा का प्रवाह होने लगा है, ऊर्जा प्रवाहित हो रही है। जितनी भी आप मुद्राएं लगाएं, सबसे प्रथम उसमें बस यही ध्यान करें श्वास प्रश्वास का। श्वास आ रही है, श्वास जा रही है, श्वास के प्रति ध्यान केंद्रित करें। आप श्वास ले रहे हैं, आप श्वास छोड़ रहे हैं। सहज पूर्वक लंबे समय तक इस अभ्यास को करें। आपके भीतर संवेदनाएं उत्पन्न होती है, भाव संवेदनाओं का विकास होने लगता है। आपकी तंत्रिका तंत्र से संबंधित समस्त नाड़ियाँ पूरी तरह से शुद्ध हो जाती है, निर्मल हो जाती है, ऊर्जा का प्रवाह होने लगता है। आप पूरी तरह से ऊर्जावान होते हैं। मानसिक स्थिरता जो आज के युग में अनिवार्य है वह धीरे-धीरे होती चली जाती है। इस तरह से धीरे से सभी के कल्याण की प्रार्थना करते हुए हम एक और मुद्रा का अभ्यास करेंगे। अंजलि मुद्रा सभी लोग लगाएं। इस संपूर्ण संसार में, इस संपूर्ण विश्व में सभी का कल्याण हो, इस भाव के साथ एक साथ एक स्वर में प्रार्थना। ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव, यद्भद्रं तन्न आसुव। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः, सर्वारिष्टसु शान्तिर्भवतु। आज का ये प्रायोगिक सत्र, शैक्षणिक सत्र संपन्न हुआ। सभी को प्रणाम।